कि दे चैंड है तो सब्सक्राइब को नमस्कार प्र नाम आप सभी का हमारे YouTube ट्राइब पॉइंट में बहुत बश्वाजत है तुछलिए आज स्टार्ट करतें कि आज यहिक्रचार स्टार्ट करतें बीना कोई बक्तूद किये हुए पिछले क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था बिइसटेंस पढ़ा तहसे क्या पढ़ा थे टाइम एंड डिस्टेंस कि शमय दूरी vida या यह नफ़ेटे चुआ मैं डिस्टेंस पढा जो कोश्चन ता हम लोगों ने पढ़ दिया था और पिछले क्लास के बोला भी था ताकि पिछले क्लास जब हम नेक्स्ट क्लास पढ़ेंगे तो हम टाइम एंड डिस्टेंस नहीं पढ़ेंगे हम नया चेप्टर को स्टार्ट करेंगे ताकि टाइम एंड डिस्टेंस मेरा क्या हो गया था समाफ्थ हो गया था आज हम लोग नया चेप्टर को स्टार्ट ठीक है आज आपने को नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे कौन रेल ठीक है आज हम लोग रेल को पढ़ेंगे क्योंकि यह टाइम एंड इस्टेंस में जैसे समय दूरी और स्पीड निकालते थे उसी परकार रेल में भी समय दूरी और स्पीड को ही निकालना है क्या करना है टाइम डिस्टेंस और स्पीड को ही निकालना है कुछ दोनों चैप्टर में कोई अंतर नहीं है बस किताब ने क्या किया है कि रेल का चेप्टर अलग कर दिया है और स्पीड डिस्टेंस और टाइम का क्या किया है अलग कर दिया दोनों चेप्टर है एक ही ठीक है दोनों चेप्टर में कहीं पर भी कोई प्रकार रिखा कोई तरह का चेंडिंग नहीं है बस यहां क्या करता है किसी बस् पूछेगा कोई आत आ ठाखो किसी गाड़ी बारें पुच्छए लेकिन यहां क्या करता है फेरेल के यहीं ृपुष्टा होई है कि 20 km प्रतिएगंटा जाएगा किसी व्रेडफारम को पार करेगा या किसी ब्रीज को पार करेगा या खंबे को पार करेगा ठीक है लेकिन दोनों चप्टर में किसी प्रकार का कोई डिस्टेंस या क्या बूलते है उसको किसी प्रकार का दुनों ना अन्तर कोई नहीं है ठीक है तो आज हम लोग पढ़ेंगे रेल रेला श्टाट करते हैं सबसे परले हैं ड्राम लोग बेसिक कॉंसेप्ट परहेंगे है रेल होता क्या है तो बता दिए है रेल वही है मालो यह रेल है क्या है यह रेल है और इसको किसी प्लेट फॉर्म को पार करना किस क्या पार करना प्लेट फॉर्म को या पूल को या खंबा को यहीं चीजिस में पुछे गा किसी कोई रेल गारी 20 किलोमेटर प्रति घंटा कि स्पीट से जा रही है किसी प्लेट फॉर्म को पार कर रही है किसी पूल को पार कर र जीनो मान करके समझेंगेंकि मुझे कुछ नहीं आता है आपकी दुनिया का सबसे मुर्ख ब embrykkria हम क्या है दुनिया का सबसे मुर्ख बेर्टी तुमो हो और मैं येल पढ़ने गार हुँ जब तक अपने आपको अपने आपको कमजोर नहीं मानिएगा तब आग कुछ नहीं सिख पाईएगा। सुचिएगा जहां में सब आता है पर लिजेगा समझ भी नहीं आएगा जाएगा जाएगा एक्जाम में माथा तुम्हारा ही चक्कर देगा। जो जीरों माने के परहाऊगा उतर ली बनाई हो देगा। तुम अगर तेज बना होगा तो आपने आपको दुनिया का सबसे कमजूर ब्यक्ति मानिए और तब जाकर पढ़िए तब देखिए कि पढ़ने में कितना मजा आता है तो चलिए स्टार्ट करते हम लोग क्या करेंगे तो चलो तो स्टार्ट करने सब्सक्राइब कर लिजेगा और बगल वाली बेल आइकन को दबा दीजेगा ताकि मेरा हर एक विडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आपको एक्जाम देने में तनका सा भी दिक्कत ने होगा तो आपको नहीं होगा चलिए स्टार्ट करते हैं तुम से देख है जब किसी बख्तु को पुछेगा तुम देखा होगा तुमसे पुछेगा या तो रेल किसी ब्रीज को पार कर रहा है या किसी जो क्रॉसिंग होता है उसको पार कर रहा किसी खभ को पार कर रहा कि इस टाइप से क्वेशन आपके रहते हैं और अम महल लो तुमकी तुमसे कॉषन पूछ दिया कि इसoster places ंत यह 600 मेचर प्रीट्फंबी को पाइब तो सबसे बैसिक सबसे आसान से असान ми कि लिए और सिसी खंबा कि जी आदमी कोई भी सिंगल बस तुजिस हो,arda । जिसमें डिस्टेंस ना हो क्या हो जिसमें डिस्टेंस ना हो जिसकी अपनी कोई दूरी ना हो सिरा सिंपल है कि कोई भी बैक्ती या खंबा या कोई भी वस्थू जिसमें दूरी ना हो तो उस कंडिशन में क्या होगा ट्रेल सिर्फ अपनी लंबाई को पार करें क्या होगा ट एक 400 मिटर प्रेटफर्म की लंबाई या 400 मिटर ब्रीज या ट्रेन से बरा या छोटा मतलब जिसने उसमें डिस्टेंस और दूरी हो उस टाइप से क्वोशन पुछेगा तू सिंपल में समझेगा जिस बस्तू की दूरी हो जो बस्तू ट्रेन के लंबाई के बराबर हो या ज ट्रेन की लंबाई प्लस बस्तू की लंबाई को जोर देते हैं क्या करते हैं जोर देते हैं लेकिन जिस कंडिशन में सिर्टेन की लंबाई होगी जिसमें खंबा होगा आदमी होगा चोटा सा बस्तू होगा जिसकी कोई दिस्टेंस नहीं होगी अपनी कोई दूरी नहीं हो कि उस कंडिशन में हम क्या करते हैं शिप्टेन की लंबाय का ही शिप्टेन की लंबाई को ही लेते हैं ठीक है तो चलिए देखते हागे जैसे जैसे यासे qo should बनाएएगा आपका पूरा का पूरा क्या होगा किलियर हो जाएगा कि मुझे किस प्रकार पढ़ना है ठीक है है थोड़ा थाब लगने पी लेने से इसल हड़ार सफमिलि बात सार्व हरा ह।ORD भी बहुत सारै के से आ रहें अभी इसलिए कीब्लight करके फ्रीज का पानी या किसी भी गर्म गर्मि में कहीं यह थंडी बस तुको न पीए इसा पर ध्यान दीजेगा चलो कोशन देखो कोशन तुम से क्या पुछेगा कि एक एक चार सो या बारह सो मीटर लंबी रेल गारी एक बारह सो मीटर लंबी रेल गारी ठीका एक बारह सो मीटर लंबी रेल गारी लंबी रेल गारी द्वारा कि एक बारो सो मीटर लंबी रेल गारी ज्वार आठ सो मीटर लंबे आठ सो मीटर लंबे प्लेट फॉर्म को लंबे प्लेट फॉर्म को पार करने में कि लंबे प्लेट फॉर्म को पार करने में चालीस सकेंड का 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 कि लेती है क्या करती है समय लाती है तो यह लगारी कि चाले ज्याद करें तो रेल गारी की चाले ज्याद करें चलो देखो क्वोश्चन क्या कर रहा है कि एक बारा सो मीटर लंबी रेल गारी द्वारा आठ सो मीटर लंबे प्लेट फॉर्म को पार करने में चालीट सकेन्ड का समय लएती है तो रेल गारी की चाले ज्याद करे और इस कंडिशन में क्या होगा कि रेल है कि यह प्लेटफार्म है यह मैं यह प्लेटफॉर्म में यह डाइन अब 2100 मिटर लंबी एल गारी है और 800 मिटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करना है में हम क्या करेंगे रेल की अपनी लंबाई प्लास मस्तू की लंबाई मतलब प्रेटफ़ार्म कीफ्Heạo और ब्रीज पुच्छेगा रेलवे क्रॉसिंग के बारे में पुचेगा रेल के लंबाई हां मतलब जो रेल के लंबाई के आसपास का हो मतलब लंबाई जिस में हो उस टाइप से कोशन पुछेगा उस कंडिशन में क्या करेंगे रेल की लंबाई प्लस बस तुम जो भी चीज़ पुछे उसकी लंबाई को जोड़ देंगे अब तुमको एक बात पताते हैं ला तो कल बता हुए देखो यहाँ पर देखो मालो यह रेल है यह क्या है रेल है और यह प्लेटफॉर्म है यह प्लेटफॉर्म है यह प्लेटफॉर्म है जब रेल और प्लेटफॉर्म की बात करेगा क्या करेगा जब रेल या प्लेटफॉर्म की बात करेगा तो रेल की लंबाई प्लस प्लेटफॉर्म की लंबाई को क्या करेंगे जोड को पार करने के लिए इसको यह यह दो यह यहां तक आया और इसको पार करने के लिए इसका पूरा ल्माई यहां पे है कि यह लंबाई माल लो यहां पे पार कर गई ठीक है त nuestras तो ट्रेन कहां पे है यह प्लेटफॉरम पे है जब तक यह लास्ट वाला वोगी यहां पे नहीं आएगा तब तक पार करेगी नहीं करेगी इस लिए मैं सब्सक्राइब प्लेटफॉर्म की लुनबाई को प्रणों को चूड़ देते हैं हमालों यह खंबा यह के खांबा एक और यह आया सटाख से निकल रिया आव़ इस सम्भाद हो套ि लंबाई पार कई इस के रिस्पेक्ट कि लंबाई है बस्तु का कोई लंबाई है बस्तु का कोई लंबाई नहीं ट्रेन आया और पार करेगा ट्रेन सिर्फ क्या करेगी अपनी लंबाई को पार करेगी ना कि बस्तु की लंबाई को ठीक है तो सिंपल असान में समझें सिंपल भासा में कि ट्रेन अगर खंदा आदमी को पार करे तो ट्रेन सिर्फ अपनी लंबाई पार करेगी या ट्रेन ब्रीज को या पूल को या प्लेटफर्म को पार करेगा तो ट्रेन अपनी लंबाई के साथ साथ बस्तू की लंबाई को भी पार करेगी तब जाकर क्या पर कोश्चन बने पाएगा और यहां पर कोश्चन क्या कहा है कि एक 1200 मीटर लंबी रेल गारी द्वारा 800 मीटर लंबे प्रेटफर्म को पार करने में 40 सकेंड का समय लगता है तो रेल की अपनी लंबाई कितनी है रेल की अपनी लंबाई कितनी है 1200 मीटर रेल की लंबाई है और 800 मीटर प्रेटफर्म है और प्लेट फॉर्म की लंबाई कितनी है तो 800 मीटर तो रेल और प्लेट फॉर्म मंदर रेल को क्या कर रहा है प्लेट फॉर्म को पार करना है तो रेल क्या करेगी प्लेट फॉर्म का क्या है लंबाई है इसमें तो लंबाई जीरो नहीं है इसमें डिस्टेंस से 800 मीटर मंदर प्रेटफॉर्म लंबा तो ट्रेन के साथ साथ प्रेटफॉर्म को लंबाई को भी पार करना होगा तो दोनों के लंबाई को क्या करेंगे आपस में जोड़ देंगे तो ट्रेन की लंबाई प्लस प्रेटफॉर्म की लंबाई तो बारा सो आठ सो दू हजार मीटर दो हजार मीटर अब क्या करेंगे जब ट्रेन और प्रेट्फर्म की लंबाई को आपस में जोड़ देंगे तब जाकर के मेरा पूरा डिस्टेंस निकल जाएगा और करा चालिस सकेंड में क्या करता है पास करती है तो यह क्या है यह दूरी दूरी क्या है कि यह लगा यार सो मीटर प्रेट्फर्म को पार करने में चालिस मतलब गर 2 perfect मिटर को पार कके लिए चालिश सकिन्ड का समय लगता है इसा होगा पंच्श कब वे तो एक सकेंड में क्या होगा पाँच पचास मीटर पर सकेंड इसका अंसर होगा पचास मीटर पर सकेंड समय दिया हुआ सा है तो हचां किया वाटेजिआ रहे हुए यहां पर क्या पूच रहा है तो सब्सक्राइब दूरी बटा अीं चाल में पर फया होद है यहां किया पूछ रहा है तर दूरी पर्टा समय क्या होता है तो तोटल डिस्टेनल 2000बीटर और समय देदिया 40 सकेंद तो जब काटि लिए दे बीटर केफिए थ्वारक्रेइद को पार किक्षर देब हमेशा याद रखिएगा कि जब कोश्चन में दिया हुआ होगा कि ट्रेन ब्रीज या प्लेट फॉर्म या लंबी बस्टू को पार करेगी तो ट्रेन अपनी लंबाई के साथ बस्टू की लंबाई को भी पार करेगी जब कोश्चन में दिया रहा है कि ट्रेन खंबे को पार क लेगी बढ़े आगे चलो नेक्स्ट कोश्चन कि दिल ना लगई है चुट्टा सा क्या कहता है गाना सा सुनाइए जाहे चंदा क्या बोलते हैं गानों को याद नहीं है क्या कहता है याहे चंदा अधिकर नेक्स्ट बढ़ आगे हैं हमको दो गाना वना भजपुरी आता भी नहीं है अचलवास कोता है क्या गाना सबस्नाइए नेक्स्ट कोश्चन देखें क्या कर रहा एक शोलो सो मीटर लंबी ने लगा रही है एक शोलो सो मीटर रेल गारी द्वारा शोलो सो मीटर लंबी शुरंग को लंबी शुरंग को पार करने में पार करने में एक मीनट पचास सकेंड का हिंदी में लीख लो का समय लगता है तो उसकी चाल ग्याद करें अब देखिए फिर से कोशन इसलिए हम रिपीट कर दिया है कि आपको हर कोशन का पूरा सब्सक्राइब करें अब देखों इसलिए पार करने में एक मीनट पचास सकेंड का समय लगता है तो उसकी चाल ग्याद करें भिवेल अब देखों डेल गारी की लंबाई कितनी है तो 1700 मिन्टर के लंबाई दिया हुआ और शुरंग की लंबाई कितनी है तो सुरं पार दिया हुआ जिस चीज जिस बस्तू में दूरी हो जिस बस्तू का अपना कोई डिस्टेंस हो तो रेल के साथ बस्तू की लंबाई को मिलोग जोड देते हैं सब्सक्त टोट्ल सो मीटर रेलगाडिहें कों दो सो दिस्टेंस कितना हो गया स्ब्सक्तू समय अभिशान धिया हूँ है समय है दिया हुआ है समय क्या दिया हुआ एक मीनट पचास सटे एक मीनट बरावर कितना होता है एक मीनाट बरावर साठ सकेंड और पचास सकेंड दिया हुआ abundance a 2-6, 50 km को जुरिए गा 110 सकेंड क्योंकि मीटर के साथ साथ हमेशा याद रखिया मीटर पर सेकनल इसका इमिट होता है तो समय को नी मिनट को सकेंड में चेंज करना होगा जब किलो मिटर पर तो आप मेंटर उसको मिनेट में चेंज कर दोगे घंटे को फांच वटा थारा से चेंज किया जाता है अब मिनेट में करने के लिए थारा बटा पांत से चेंज करते हैं लेकिन यहाप सिंपल है तो एक मिनेट को 60 सकेंड और 50 सकेंड दिया हुआ तो टोटल समय कितना हो गया एक सो दस सकेंड अब 110 अब कराव चाल ग्याद के लिए तो चाल वरावर क्या होता है दूरी बटां समय क्या नहों और मुला चाल बरावर दूरी बटां समय तोटल दूरी कितना है चौबीसो मीटर और समय कितना है 110 सेकेंड को एकस अच्छा सौरी गलती हो गया ना वह तो कर रहा है सोलह चोबाइस नहीं होगा जी सोलह चोबाइस से सुनों होगा इसके लिए आप लोग से सौरी जोड़ने में तो यह गलत हो गया आ यह 222 मिटर आप जा करके सही हो गया इंसान रे से गलती हो जहनवर से थोड़ी हो जानवरों होता है लेकिन गलती इंसान सही ज़्यादा होतां है हम भी तो इंसान हैं गलती होगा ही अप लोग का काम है बताना हो प्रतप सो मिट्र की दूरी को 110 सक्राम क्या करना करना इत्adece ग्राइड दूना कितना होता है बाइस मतलब 20 मिटर हका पर सब्सक्राइद क्या होगा 20 मिटर पर सेकेंड मतलब एक सखेंड में 20 मीटर की दूरी तो टोटाल करने के लिए 200 मिटर के दूरी को पार करने के लिए 20 सकेंड का समय तरे लगाड़ी को लगे जा तब जाकर के शुरंग को 600 मिटर लंबी शुरंग को पार कर जाएगी ठीक है तो लिखिए इसको फिर बढ़ते आगए जिस प्रकार से टाइम एंड डिस्टेंस पढ़ते थे सेम हुआ ही कोश्चन है सिर्फ इसमें रेल गारी के बारे में पूछेगा रेल गारी की लंबाई यह है वह इतना दिल प्रेटफॉर्म को पार करेंगी और उसमें क्या पढ़ते थे कोई लरका गया आया चेस की चाल या सब ही में समय दूरी और चाल यही तीन चीज निकालना किताब में क्या किया है और टाइम डिस्टेंस और स्पीड को अलग कर दिया लेकिन है दोनों एक ही तो पढ़ने में मजा आएगा आप अपने आपको एकदम जीरो मानिके पढ़िएगा कि आप सबसे दुनिया के मुर आपको बेखती हो और मैं आप मैच परने जा रहा हूं वह भी जेल एक बार आप रेल पर लिजेए हमसे आपका रेल कभी पट्री से नहीं उतरोगे सब्सक्राइब कर दोस्तों को भी पता दिजेगा कि सब्सक्राइब पढ़ा रहा हैं बहुत अच्छा चप्टर है और एक जाम में पुष्टा यहां से दो नमबर कर और वीडियो को सुरा अपने दोस्तों के पास भी तो और सेयर कीजिएगा का कि कि जब हमारे यूटूबर्स जब आपका जब दिमांड होगा तो मैं लाइ अब लग क्लास बी स्टार्ट हो जा इसलिए त्यार रहेगा अब लाइप लाइफ को नहीं हो रहा आप पर रिकॉर्डट वीडियो हम लोग क्या करते हैं वीडियो क्लास चलता है ऊपको यूटूब के माध्यम से आपके यह पहुंचाने का काम करते हैं लेकिन जब हमारा कर लेंगे तो हमारा लाइब क्लास भी आपके यूटुब चैनल पे आपका अपना यूटुब चैनल टॉपर पॉइंट पे आना शुरूर आया ठीक है इसके लिए हम लोग पूरी मेहनत कर रहे हैं जल्द से जल्द वह लक्ष भी पूरा कर जाएंगे जिस लक्ष को पाने का हम लोग का एक सपना है ठीक है तो बहुत जल्द आपके सामने लाइट क्लास भी ले करके हम आएंगे थोड़ा आप लोग भी मेहनत कीजिए कि वीडियो को थोड़ा ज्यादा सेर कीजिएगा ताकि जैसे ही एक यार सब्सक्राइबर हो जाएगा भी पूरा एक यार से कम है हो जाएगा हमारा टारगेट है अगले महिना तक का पूरा हो जाएगा तो फिर हम लोग लाइब क्लास जुड़ेंगे आप से दम लाइब टू लाइब फेस टू फेस तो नहीं जूर पाएंगे बस आप उधर से चैटिंग किजिए आप मैं इधर पढ़ाओंगा तब जाक कोशन देखते हैं लेक्ष्ट कोशन क्या करा करा एक रेल गारी की चाल साथ मीटर पर सकेंड है एक रेल गारी की चाल कि साथ मीटर पर सकेंड है क्या है साथ मीटर पर सकेंड उसके द्वारा उसके द्वारा चार सो मीटर लंबे पूल को कि चार सो मीटर लंबे फूल को पार करने में तीस सकेंड का समय लगता है तीस सकेंड का समय लगता है तो रेल गारी की लंबाई याद करें तो तो रेल गारी की लंबाई याद करें है थेका कोशन क्या करा है एक रेल गारी की चाल साथ मीटर पर सकेंड उसके रवारा चार सो मीटर लंबे फुल को पार करने में 30 सकेंड का समय लगता है तो रेल गारी की लंबाई ग्यात करें तो देखिए चाल दिया हुआ साथ मीटर पर सकेंड और दूरी दिया हुआ चाल रुको रुको चाल दिया हुआ है और समय दिया हुआ है तीस सकेंड अब देखिए इसमें चाल आपको कर रहा है कि गआ कि आई कि यह रहाँ दूरी पर सकेंड के yılिएच्पेैं Сам सब्रस्ट पर्सक्राइस चल लए और उसके दोआ चारसो मीटर जंबड़ फूल को अब इसमें रेल गारी का कोई लंबाई नहीं दिया हुआ है इसमें इसमें आपको दिस्टेम सब्स्च दिया हुआ किसका पूल खा और चाल दिया हुआ समय दिया हुआ तो रेलगारी की लंबाई ग्यात करना तो क्या करें चाल और समय तो दूरी निकालने के लिए रेलगारी कीovan निकालने के लिए दूरी कि इतना क्या होता है थी तोटल डिस्टेंस निगल किसका रेल गारी का प्लस फूल का लंबे पूले ना यह ठारशो तार्शो मीटर जो डिस्टेंस निकला यह डिस्टेंस है रेल गारी क्या प्लस पूल का का कि यह दिया हुआ है कि रेल गारी की 40 मीटर पर सकेंड है और उसके द्वारा 400 मीटर लंबे पूल को पार करने में 30 सकेंड का समय लगता है तो रेल गारी अपनी लंबाई पार करेगी या प्लस पूल की लंबाई पार करेगी यहीं न करेगी रेल गारी अपनी लंबाई के साथ साथ पूल की लंबाई को भी पार करेगी तब जा करके कोश्चन आपका बनेगा तो रेल गारी और पूल की लंबाई जह हम निकाले 4 लगुना समय से तो 1800 मीटर आया जिसमें से 400 मीटर का पूल है तो 400 मीटर का पूल है और हमको करा कि रेल गारी की लंबाई ग्यात करें तो 400 मीटर क्या करेंगे घटा देंगे तो आटाराल सुमें से चार सो मिटर घृटाई एक तो कितना आएगा चावदो सो मीटर एंसर आएगा ठीक है तो दोटल दूरी कितना है जोड़ो सो आठाराल सो मीटर यह क्या हुआ तो टोटल दूरी वाकिसका रेल गाड़ी और पूल का और उसमें से हम क्या कि चार सो मीटर का पूल पहले से हमें कोश्चन में दिया हुआ है तो आज का समय समाप्त होता है फिर मिलते हम लोग नेक्स्ट क्लास में कर इसकе आगे पढ़ें इस दो तीन दिन क्लास चलेगा आपका रेल का टाइम अण डिस्टेंस और रेल आपका पूरा कोवर हो जाएगा फिर हम लोग क्योंकि दोनों का तो इसलिए हमारा मंताल बाद में स्टार्ट करते हैं लेकिन रेल हम इसलिए स्टार्ट कर दिया है कि टाइम एंड डिस्टेंस आप पढ़े होंगे और अब पढ़िएगा तो दोनों सेम पैटन पर है तौपका पूरा का पूरा रेल भी क्लियर हो जाएगा और टाइम कि यह कलिए हो सकते होगा सिर्म तुब बढहार ब्लब को यहान। दोनों को हमसे कर दाएं. घॹरला बेगा फो कॉंसे पलास में के ऐसे प्रहां से नहीं उतर करने देंगे या आप से बाद आम करके जाते हैं कि आप जब पढ़िएगा हमारा जब रेल क्याप्टर आपका अभी भी पटरी से उतरिएगा और इसा आपके दिमार में रेल को बसा देंगे अभी जब तिन कोश्टन पढ़े हैं तो आप देखें हो येगा कि कोश्टन किस टाइप से हैं और कितना असान से असान लेंग्विज में आपको सम्झा देते हैं ठीक है तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट चलास में सब तक भी सब्सक्राइब को बाइबाद टाटा धन्यबाद और दिवेस्ट